दोस्तों, क्या आपका भी Play Store Se Koi bhi app download कर रहे हैं तो वो डाउनलोड नहीं हो रहा है और वो पेंडिंग आ रहा है। अगर आप भी इस प्रॉब्लम से परेशान हैं तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हम आपकी इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए दूर करने आया हूँ। बस गाइस आप सबको क्या करना है, इस वीडियो में बने रहिएगा। तो गाइस उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल आपको आ जाना का Play Store पे। Play Store पे आने के बाद गाइस सिंपल आपको ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिल जाता है। उसके बाद गाइस अगर आप यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करते हैं तो डाउनलोड होता नहीं गाइस, बस यहाँ पे पेंडिंग शो हो रहा है। तो अगर आपके मोबाइल में ऐसे पेंडिंग प्रॉब्लम आ रहे हैं तो गाइस उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल आपको इस कोने पे क्लिक करना और क्लिक करने के बाद गाइस सिंपल यहाँ पे इस नीचे में सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपल आपको क्या करना है, सेटिंग्स पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको दूसरा ऑप्शन मिल जाते हैं नेटवर्क परफॉर्मेंस। तो सिंपल आपको गाइस नेटवर्क परफॉर्मेंस पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिल रहा है। तो गाइस उसके बाद गाइस आपका दूसरा ऑप्शन मिल रहा है कि ऐप डाउनलोड परफॉर्मेंस। तो ऐप डाउनलोड परफॉर्मेंस पे क्लिक करना और क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, over any network, over WiFi only और आस्क मी एवरी टाइम। अगर गाइस आपके मोबाइल में ओवर वाईफाई ओनली है या आस्क मी एवरी टाइम है तो इस पर नहीं क्लिक करना गाइस, आपको ओवर एनी नेटवर्क पे क्लिक करके रखना है। इसका मतलब होता है गाइस आपके मोबाइल में कोई भी नेटवर्क से आपको Play Store Se Koi bhi एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ओवर एनी नेटवर्क पे आपको क्लिक रखना है गाइस, उसके बाद ओके पे क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आ जाओ आप मोबाइल के सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे आने के बाद गाइस यहाँ पे आपको आ जाना है। सेटिंग्स पे आने के बाद गाइस यहाँ पे आपको एप्लीकेशन पे खोज लेना है, ठीक है गाइस। एप्लीकेशन जैसे गाइस ऐप्स नज़र आ रहे हैं तो सिंपल आपको ऐप्स पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइस आपके मोबाइल में जितने भी एप्लीकेशन होंगे वो यहाँ पे आ जाते हैं। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है कि आपको Play Store खोजना है, ठीक है। Play Store खोजना है गाइस। Play Store सिंपल आपको नीचे में मिल जाएगा गाइस। जैसे गाइस मैं जा, जा रहा हूँ और देख, देख रहे हो गाइस कि मुझे Play Store यहाँ पे मिल जाएगा गाइस। मेरे मोबाइल में जितने एप्लीकेशन हैं सारे एप्लीकेशन यहाँ पे आ रहे हैं और गाइस मुझे हमको खोजना क्या है, Play Store, ठीक है। Play Store, Play Store खोजना है guys, Play Store, Play Store, ठीक है गाइस। Google Play Store मिल गया गाइस। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना और क्लिक करने के बाद गाइस सिंपल आपको पहले आपको फोर स्टॉप कर देना है। फोर स्टॉप करने के बाद गाइस उसके बाद आपको क्या करना है, फोर स्टॉप करने से होता है गाइस कि कोई भी आपके मोबाइल में एंटीवायरस आज, आज आ गए होंगे तो वो जो गाइस वो वायरस आपके ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है कि दूसरे ऑप्शन मिल जाते हैं क्या, स्टोरेज एंड स्टोरेज पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है गाइस। आपके मोबाइल में जो स्टोरेज का ऑप्शन मिल रहे हैं तो सिंपल आपको स्टोरेज पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइस आपको क्लियर स्टोरेज आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लियर स्टोरेज आप जैसे क्लिक करते हो गाइस ये आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल हमेशा के लिए आपकी दूर हो जाएगी गाइस। उसके बाद आपके मोबाइल में अगर आप कोई भी एप्लीकेशन Play Store से डाउनलोड करते हो तो सिंपल आपके डाउनलोड हो जाएंगे गाइस और ये प्रॉब्लम आपकी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो ये थी कुछ जानकारी गाइस जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा गाइस। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।